हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि जब हम अपने ईमेल का पासवर्ड भूल जाते हैं, उसके बाद हम उसे फॉरगेट पासवर्ड करते हैं तो इस तरह का इंटरफेस हमारे सामने आ जाता है। तो हमें किस तरह से अपने ईमेल का पासवर्ड चेंज करना है उसके बारे में आज इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो यहाँ पर हमारे सामने इस तरह का एक पेज ओपन हो जाता है और यहाँ पर कुछ इन्फॉर्मेशन लिखी हुई आ जाती है। तो यहाँ पर हमें एक कोड चाहिए, उस कोड को लेने के लिए यहाँ पर कुछ इन्फॉर्मेशन लिखी हुई है। तो उसके लिए हमें सेटिंग में जाना है, उसके बाद गूगल में जाना है, गूगल अकाउंट में जाना है। तो इसमें किस तरह से आपको उस कोड को लेना है उसके बारे में इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो सिंपली हम अपने मोबाइल की सेटिंग में चले जाते हैं। इसके बाद सिंपली हम नीचे की ओर यहाँ पर हमें गूगल दिख जाएगा, जो उसमें लिख रहा था तो गूगल, तो हम सिंपली गूगल पर क्लिक कर देते हैं। गूगल पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर हमारे सामने इस तरह का इंटरफेस आ गया है। तो यहाँ पर हमारे सामने आपको ऊपर की ओर एक ऑप्शन दिख जाएगा, manage your account. Manage your account आपको यहाँ पर ऑप्शन दिया है, तो सिंपली इस पर क्लिक कर देना है। इसके बाद हमें सिंपली चले जाना है अपनी इस मोबाइल की सिक्योरिटी में। तो यहाँ पर हम स्लाइड करके यहाँ पर आपको सिक्योरिटी का ऑप्शन दिख जाएगा, तो इस पर क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पर आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। तो यहाँ पर आपको नीचे की ओर आ जाना है और यहाँ पर दिखेगा आपको सिक्योरिटी कोड। जो कोड हमें यहाँ पर वहाँ डालना है वो कोड यहाँ पर आपको मिल जाएगा। तो सिंपली इस पर हम क्लिक कर देते हैं। क्लिक करने के बाद यहाँ पर जो हमारा लॉक था, जो आपने फिंगरप्रिंट्स लॉक लगा रखा है या फिर आपने जो भी लॉक लगा रखा है, तो आपको उसका वहाँ पर उसको एंटर कर देना है। Then इसके बाद हमारे सामने एक इस तरह का एक कोड आ जाएगा और यहाँ पर नीचे की ओर कुछ इन्फॉर्मेशन लिखी हुई है। तो सिंपली अब हमें करना क्या है, इस कोड को वहाँ पर एंटर करना है। तो हम इस कोड को यहाँ से देख लेते हैं और यहाँ पर एंटर कर देते हैं। इस कोड को यहाँ पर सिंपली एंटर कर देना है। इसके बाद सिंपली हम नेक्स्ट पर क्लिक कर देते हैं। तो यहाँ पर हमारे सामने एक पेज ओपन हो गया है और यहाँ से हमें न्यू पासवर्ड, यहाँ पर जो भी न्यू पासवर्ड डालना है वो यहाँ पर डाल देना है अपने ईमेल का पासवर्ड चेंज करने के लिए। तो हमें यहाँ पर सिंपली जो भी नया पासवर्ड डालना है वो एंटर कर देना है। इसके बाद सिंपली हमें एक बार से वापस से कंफर्म करने के लिए उसी पासवर्ड को यहाँ पर एंटर करना है जो हमने नया पासवर्ड यहाँ पर डाला है। उसके बाद सिंपली नेक्स्ट कर देना है और जो हमारे ईमेल का पासवर्ड था वो चेंज हो चुका है। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो आप इसे लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा और अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। तो फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ दोस्तों, तब तक के लिए बाय बाय।